नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news24 और मैं हूं स्वाति आपके साथ। इस वक्त पूरे देश में लोकसभा का चुनाव चल रहा है। बिहार में भी छह चरणों का चुनाव संपन्न हो चुका है और अब सातवें चरण का चुनाव एक जून को है और चार जून को परिणाम आएगा। हालांकि आज हम बात करेंगे इस वीडियो में वैशाली लोकसभा सीट की। एक तरफ से महागठबंधन की ओर से राजद प्रत्याशी munna shukla चुनावी मैदान में है, तो दूसरी तरफ से एनडीए प्रत्याशी के तौर पर चिराग पासवान के गुट की veena devi उनके खिलाफ चुनावी मैदान में और ले दोनों को लेकर के ऐसा दावा किया जा रहा है कि इस बार munna shukla veena devi को हराने में कहीं ना कहीं सफल रहेंगे। हालांकि ये जो दावे किए जा रहे हैं इसमें कितनी सच्चाई है इस वीडियो में हम विस्तार से जानेंगे। इस वक्त हमारे कई सहयोगी हमारे साथ हैं। सबसे पहले जो munna shukla को लेकर दावा किया जा रहा है, हालांकि 2019 के चुनाव में veena devi वहां से सांसद रही हैं, उन्होंने चुनाव जीता था, लेकिन इस बार ऐसा कहा जा रहा है, कयास लगाया जा रहा है कि इस बार munna shukla उनको मात देंगे।
बिल्कुल स्वाति, एक चीज़ हम लोग देख सकते हैं कि जैसे ही मतदान, छठे चरण का मतदान समाप्त हुआ, वैशाली का मतदान उस सीट पर समाप्त हो चुका है।
हम्म।
लोगों ने अपनी जो मतदान को दिखाकर साबित करने की कोशिश कर रहे हैं कि किसको जिताएंगे, वो तो ईवीएम में बंद हो चुका है। अब चार जून को नतीजे आएंगे, लेकिन इससे पहले मतदान जैसे ही संपन्न हुआ, बीच में ये चीज़ फैलने लगी कि munna shukla का जीत अब तय है।
हम्म। तय है।
अब ये देखने के बाद से बीजेपी को थोड़ा झटका तो लगा है, क्योंकि धरातल से जो रिपोर्ट निकलकर सामने आई है उसमें ये दावा कर किया जा रहा है कि munna shukla को भारी बहुमत के साथ जीत मिलने वाली है। अब जीत का समीकरण यहाँ पर तय हुआ है। जीत का समीकरण पर अगर बात करें तो आप देख सकती हैं कि एक तरफ वैशाली क्षेत्र, यहाँ पर सवर्ण वोटरों का दबदबा रहा है और इतिहास गवाह रहा है।
हम्म, बिल्कुल।
यहाँ के जितने भी राजनेता निकले हैं, एक इतिहास रचे हैं।
अच्छा, ये जो दावा किया जा रहा है वो किस आधार पे किया जा रहा है?
ये जाति समीकरण के आधार पर किया जा रहा है। देखिए, एक तरफ आप देख सकती हैं कि राजपूतों का गढ़ माना गया, हालांकि यहाँ पर बहुत सी बातों को लेकर आया गया है कि राजपूतों का गढ़ है, साथ ही कुर्मी, पासवान और कुशवाहा जाति के लोग का भी अच्छा खासा यहाँ पर प्रतिशत देखा गया है।
हम्म, हम्म।
लेकिन जो ये निर्णायक वोटर्स हैं, जो कि भूमिहार हैं, उस भूमिहार समाज से munna shukla आ गए हैं और यही वजह है कि munna shukla को लेकर दावा किया जा रहा है कि वो जीत रहे हैं। पहली बात ये कि वो भूमिहार समाज से आते हैं और भूमिहार जो वोट है ये निर्णायक वोट है। निर्णायक वोट का मतलब हम लोग समझ सकते हैं कि अगर जिसके पाले में गया उस पाले की जीत पक्की है।
हम्म, हालांकि वहां पे राजपूत, यादव और कुशवाहा, कुर्मी, मल्लाह, ये सब का भी दबदबा है।
तो जी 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 जी।
अच्छा, अ, वैशाली लोकसभा सीट पे छठे चरण में यानी कि 25 मई को चुनाव संपन्न हुआ है और दावा किया जा रहा है राजद प्रत्याशी munna shukla को लेकर कि वो जीत सकते हैं। हालांकि वहां पे जो, अ, वैशाली लोकसभा सीट है वहां पे यादव, भूमिहार, राजपूत, कुशवाहा, कुर्मी, मल्लाह सबकी बहुलता है। ऐसे में क्या लगता है कि ये जो दावे किए जा रहे हैं इसमें कितनी सच्चाई है और किस आधार पर ये दावे किए जा रहे हैं?
जैसा कि शिवानी ने बताया, मैं उनकी बातों से बिल्कुल सहमत हूँ। veena devi फील्ड में भी जा रही हैं लोगों से सर।
क्योंकि एक तरफ राजपूत प्रत्याशी तो एक तरफ भूमिहार समाज से आ रहे हैं, तो ऐसे में राजपूत और भूमिहार के बीच सीधा टक्कर है।
जी। देखिए, बिहार में तो जातीय तो काफ़ी ज़्यादा चलता है, चाहे वो काराकाट क्षेत्र हो या Vaishali हो।
हम्म।
और veena devi जब भी कहीं जाती हैं, फील्ड में जाती है, तो लोगों का उनको लेकर के एक अलग ही अभी मकसद चल रहा है।
हालांकि पिछला चुनाव 2019 में वो जीती हैं।
जी, लेकिन इस बार जो सिक्सटी वन प्रतिशत था, अब की फिफ्टी एट ही है। और वहीं munna shukla का जो भी प्रतिशत है वो आगे है। लोगों का उनको लेकर के अच्छा संदेश भी है कि मुन्ना शुक्ला हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है।
मतलब कि इस बार समीकरण बदलने वाला है।
भले ही चिराग पासवान के नाम पे तो veena devi आगे हो जाएंगे, लेकिन munna shukla अपने खुद के चेहरे से आगे बढ़ रहे हैं, तो उनकी तो जीत पक्की लगी रही है मुझे।
क्या लग रहा है, veena devi munna shukla को हराने में सफल होती हैं या फिर munna shukla veena devi पर भारी पड़ेंगे?
देखिए, ये तो 4 जून को ही पता चलेगा, लेकिन जिस तरीके से अगर देखा जाए तो वहां पे veena devi का भी बोलबाला है। munna shukla का लोगों का कहना है कि munna shukla का भी वहां से वोट है, लेकिन कहीं ना कहीं veena devi का ही है, क्योंकि रामविलास पासवान का इस बार वोट है। क्योंकि न, आप देखिए कि बीजेपी का वहां से काफी वो-, वोट है। बीजेपी लगातार, मतलब अभी मोदी फैक्टर भी चल रहा है, मोदी फैक्टर के साथ साथ अभी चिराग पासवान का भी नाम काफी ज्यादा अभी देखा जा रहा है।
मोदी फैक्टर और प्लस चिराग
चर्चित में है।
और चिराग पासवान, तो ये चीज हम कह सकते हैं कि ये अभी हम लोग, अ, मतलब नहीं लगा सकते हैं कि वहां से munna shukla जीतेंगे, और या फिर ये भी नहीं बोल सकते कि बिना, हाँ, veena devi जीत, जीत सकती है, munna shukla को पीछे कर सकती है।
पासवान के नाम पर उनको वोट मिलेगा।
भूमिहार एक तरफ है तो एक तरफ राजपूत भी है और एक तरफ पासवान भी है वहां से। तो ये अभी हम लोग दावा नहीं कर सकते, ये तो 4 जून को ही हम लोग देख सकते हैं कि आखिर जीत किसकी होती है और किसकी हार होती है।
2019 में जब veena devi वहां से जीती थी तो उस टाइम लोजपा में दो गुट नहीं था, चिराग पासवान और पशुपति पारस दोनों साथ थे, लेकिन जब पार्टी में दो गुट हुआ तो veena devi पशुपति पारस के साथ चली गई। लेकिन इसके बावजूद चिराग पासवान ने उन पर भरोसा जताया है, तो क्या लगता है veena devi चिराग पासवान की उम्मीदों पर खरी उतर पाएंगी?
देखिए, खड़ी उतर पाएंगी वो तो इस चीज़ का दावा खुले तौर पर हो रहा है। मतदान से पहले भी इस बात का चर्चा जोरों शोरों से हुआ, लेकिन सबसे बड़ी बात जो अभी समीकरण जिस तरीके से हवा का रुख है ना वो पलटा है, समीकरण भी वैसे ही पलट गया है। बात ये आ रही है कि जनता का कहना है कि veena devi तो जीती, एक इतिहास रहा है कि राजपूत वहां पर दबदबा बनाए हैं और राजपूत के लिए वो सीट, मतलब आप देख सकती हैं कि जीत के लिए भी राजपूत, हार के लिए भी राजपूत। माना जाता है कि कोई भी जीते हारे लेकिन राजपूत के खाते में ही आना चाहिए जीत। लेकिन इस बार का जैसे कि राजपूत वर्सेस भूमिहार हुआ है और ये जो टक्कर है ना बहुत बड़ी टक्कर, क्योंकि ये सवर्ण के टक्कर में है। आप देख सकती हैं कि दो बहुत ऊंची जाति के, अ, कैंडिडेट खड़े हैं और ऐसे में सबसे बड़ा सवाल ये हो रहा है, लोग मान रहे हैं कि इस बार भूमिहार जाति को उठाएंगे और munna shukla का चेहरा है। एक veena devi तो रही हैं सांसद, उन्होंने काम किया है, लेकिन इस बार की हवा munna shukla की तरफ इसलिए जा रही है कि क्यों-, क्योंकि वो बाहुबली छवि के इंसान है। दूसरी तरफ भूमिहार समाज से वो आते हैं और भूमिहार का जो वोट है ना वो जीत तय करता है और ये आधार वोट है बीजेपी का, और वही सोचे ये आधार वोट जो है वो राजद के खाते में गया, तो यही लोग मान रहे हैं। और साथ ही साथ वे, विशेषज्ञ ये मान रहे हैं कि जब भूमिहार का वोट फिसलेगा तो जीत उसी पार्टी की होगी और ये भूमिहार का वोट munna shukla की तरफ जा रहा है।
जैसा कि इनका कहना है कि राजपूत का वहाँ पे वोट जो है वो निर्णायक भूमिका में हमेशा से रहा है, हारे या जीते जो आता है पक्ष में आता है वो राजपूत के पक्ष में ही नतीजा आता है। तो ऐसे में एक तरफ veena devi राजपूत समाज से आती हैं और munna shukla भूमिहार समाज से आते हैं, लेकिन दावा किया जा रहा है कि इस बार भूमिहार राजपूत पर भारी पड़ेंगे।
जी बिल्कुल भारी पड़ भी सकते हैं। हालांकि बिहार में अभी जिस तरह से chiragpaswan का दबदबा है उसको लेकर के तो veena devi आगे जा सकती हैं।
दबदबा तो tejashwiyadav का भी है बिहार में।
जी, लेकिन chiragpaswan जिस तरह से अभी vaishali क्षेत्र में आ रहे हैं, लोगों से संपर्क करें, इवन veena devi भी क्षेत्र में जा रही हैं, लेकिन यहाँ के जो लोग हैं, ग्रामीण लोग हैं, उनका कहना है कि इस बार वोट हम उन्हीं को देंगे जो हमारे क्षेत्र को आगे दिखाएंगे या फिर हमारे क्षेत्र को कुछ अलग दिखाएंगे। पिछले जो चुनाव में हुआ था, veena devi ने भले ही काम किया, लेकिन उससे लोगों के अंदर एक ऐसी झलक देखने को मिली है कि लोग सहमत नहीं है उनकी बातों से कि नहीं, उन्होंने भले ही सिक्सटी वन प्रतिशत या जितने भी प्रतिशत से आगे बढ़ी, हमारे क्षेत्र के लिए उतना आगे नहीं किया, लेकिन इस बार लोगों का मुद्दा है।
देखिए, जब मतदान कम होता है ना तो दो चीज रखी जाती है। पहला, या तो सरकार बदलना नहीं चाहते हैं और दूसरा चीज ये कि वहां पर कैंडिडेट जो है अच्छे उतारे नहीं गए हैं। और यही वजह है कि जब पहले से भाजपा का वो गढ़ रहा और पिछले चुनाव में उन्होंने जीता है, भाजपा के खाते में गया सीट जीत, तो वो चीज है कि इस बार सरकार बदलनी नहीं चाहते हैं। और या दूसरी चीज ये हो सकती है कि जो कैंडिडेट veena devi को के सपोर्ट में लोग नहीं है, तो यही वजह है कि वोट नहीं आया। अगर होता तो लोग अच्छे खासे वोट दिखाते।
अच्छा, एक तरफ veena devi वर्सेस munna shukla की लड़ाई है vaishali लोकसभा सीट पर, लेकिन जो मुख्य चेहरा है वो चिराग और तेजस्वी हैं। एक तरफ चिराग की पार्टी की veena devi है, दूसरी ओर tejashwiyadav की पार्टी से munna shukla है। तो इस पर क्या लगता है कि जनता तेजस्वी और चिराग को मद्देनजर रखते हुए मतदान की होगी 25 मई को?
देखिए, तेजस्वी की बात करें तो तेजस्वी का जो अभी मतलब तेजस्वी क्या करेंगे, जो म-, लगातार वो तेजस्वी नौकरी और बेरोजगारी का जो सवाल मुद्दे उठा रहे हैं, तो वहीं पर आपको हम आज बता देते हैं, स्पष्ट बात आपको कह दे रहे हैं कि तेजस्वी का दबदबा है और एक तरफ chiragpaswan का दब, दब, दबदबा है। लेकिन tejashwiyadav का प-, पिताजी को पंद्रह साल का शासनकाल मिला, उस समय से लेकर के अभी तक कुछ जब विकास नहीं हुआ तो कैसे जनता विश्वास कर लेगी? जनता विश्वास करेगी chiragpaswan पे, क्योंकि veena devi का वहां से दबदबा काफी रहा है राजपूत का।
देखिए स्वाति, पंद्रह साल लोग नहीं देखते हैं, पिछले बीते, हाँ, बी, एक पिछले साल क्या हुआ उसके आधार पर एक साल पहले के या हाँ बिल्कुल, और बिल्कुल
वर्तमान में क्या चल रहा है, पांच वर्षों का हिसाब। हाँ। पांच वर्षों में जो वहां से सांसद हैं, नेता हैं, उन्होंने क्या किया है क्षेत्र
तो veena devi
बिल्कुल,
के लिए?
वहां से बहुत सारा काम की है।
और जनता देखती है कि
veena devi जनता ये देख रही है कि veena devi कितना काम वहां से कर रही है, इसलिए जनता इस बार तय कर रही है कि इस बार chiragpaswan को ही जाए वोट।
देखिए Vaishali लोकसभा क्षेत्र है ना, विकास की दृष्टि से बहुत आगे है, लेकिन यहाँ पर विकास की दृष्टि से लोग नहीं देख रहे हैं, बल्कि यहाँ पे समीकरण की दृष्टि से देख रहे हैं।
हम्म।
इसी वजह से veena devi पीछे हट रही हैं।
ये भी माना जा रहा है स्वाति कि munna shukla का दबदबा सिर्फ बाहुबली छवि से नहीं बल्कि उनके काम और उनके समाज, हाँ,
काम करने के तरीके।
देखिए, हर मैटर में दबदबा ही सामने नहीं आता, हर चीज में
समाजवादी तरीकों से।
नहीं नहीं, उन्होंने कहा काम करने का जो तरीका है जनता उसको भी मद्देनजर रखते हुए मतदान करेगी।
दबदबा नहीं। एग्जैक्टली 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 मैं भी वही बात आपको कह रही हूँ कि दबदबा रहे या कुछ भी रहे, लेकिन वहाँ की जनता विश्वास कर रही है veena devi, क्योंकि veena devi को जब मौका मिला तो veena devi वहां से काम कर दिखाई हैं।
देखिए
अब जरूरी नहीं है कि वहां,
हम्म, लेकिन इस बार जनता चेंज चाहती है, इस वजह से समीकरण बदल रहा है।
हाँ, क्योंकि बदलाव, हम्म,
लेकिन अभी जनता वहां से तय कर रही है ना, लेकिन लोगों का ये भी तो कहना है, वो तो 4 जून को
वो तो 4 जून को निकलकर सामने आएगा कि जनता ने बदलाव को चुना है या फिर जो पहले से थे उनको आगे किया है।
स्वाति
बिल्कुल बिल्कुल।
देखिए यहाँ चेहरा दो है, एक तो tejashwiyadav और एक chiragpaswan। और जिस तरह से युवा जो है, युवा वर्ग के लोग, वो chiragpaswan को इस तरह से चाह रहे हैं।
लेकिन हालांकि युवा तो तेजस्वी को भी उतना ही पसंद करते हैं।
लेकिन देखिए जैसे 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 जैसा कि उन्होंने कहा कि युवा वर्ग, लेकिन युवा वर्ग Vaishali लोकसभा सीट पर अगर आपको बताएं तो munna shukla के पक्ष में है और ये बहुत बड़ी बात हो जा रही है।
हाँ, क्योंकि कहीं ना कहीं tejashwiyadav ने जो 17 महीने का उनका शासन रहा है, उन्होंने जिस तरीके से युवाओं को रोजगार दिया है, तो कहीं ना कहीं युवाओं के बीच उनका एक छवि अच्छा हो गया है और लोग उन पे भरोसा भी करते हैं।
कैसे भरोसा करेगी? नीतीश कुमार के कारण ही किए हैं ना वो, वो खुद से कुछ नीतीश कुमार का
ये तो आप वो दोनों का आपसी जंग है, वो दोनों का आपसी जंग है।
नहीं नहीं, वो तो नीतीश कुमार और tejashwiyadav, क्योंकि अगर नीतीश कुमार मुख्यमंत्री थे तो tejashwiyadav भी उप मुख्यमंत्री थे, अगर
उप मुख्यमंत्री थे
थे ना, लेकिन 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 देखिए कि देखिए कि अगर अगर बिहार को अगर कुछ फायदा, अगर नौकरी का आप लोग जो बात कर रहे हैं आप कि tejashwiyadav क्रेडिट, क्योंकि क्रेडिट क्योंकि क्रेडिट बिल्कुल बिल्कुल
उनकी जिम्मेवारी थी तो नीति उनका भी उतना ही इसमें योगदान रहा है। लेकिन क्रेडिट नीतीश कुमार को नहीं मिल रहा है। जो युवा हैं, आप जैसे ही जो लोग हैं वो tejashwiyadav को ही दे रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं अगर एक सेकेंड मधुबाला, यहाँ पे सवाल ये, जब नीतीश कुमार रोजगार दे रहे थे तो नीतीश कुमार 17 वर्षों से सत्ता में थे, तो ये पहल उन्होंने पहले क्यों नहीं की? जब tejashwiyadav के साथ उन्होंने पाला बदला, जब महागठबंधन में गए, तभी ये शुरुआत क्यों हुई?
जैसे, हाँ
क्योंकि देखिए मतलब नीतीश कुमार जब tejashwiyadav के साथ थे तो नीतीश कुमार के कारण ही ना बिहार में इतना जो कुछ भी फैसिलिटी अभी बिहार में देखने को मिल रही है
देखिए स्वाति, यहाँ पर एक चीज
वही तो
वो
बात बन जाएगी।
सवाल मधुबाला फैसिलिटी का नहीं है, इस मुद्दे पे आते हैं। सवाल ये है ना कि आपने कहा रोजगार की बात नीतीश कुमार ने दिया, तो 17 वर्षों में नीतीश कुमार ने ये पहल क्यों नहीं की?
बिल्कुल, क्योंकि वो लोग साथ थे ना दोनों, तेजस्वी और ये उनके साथ ही थे।
tejashwiyadav तो 17 महीने साथ रहे ना।
देखिए यहाँ पर ये चीज है,
सवाल एक सेकंड, सवाल तो ये है ना 17 महीने tejashwiyadav साथ में सरकार में रहे, लेकिन उसके पहले तो वो एनडीए के साथ थे, तब ये पहल क्यों नहीं की?
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
ये विचार नीतीश कुमार को पहले क्यों नहीं आया? ये हमारा नहीं, ये जनता की सवाल है।
जनता की सवाल है तो मैं आपको बता दूं कि विकास हुई है, ऐसा नहीं है कि नीतीश कुमार ने नीतीश कुमार ने काफी विकास किया, लेकिन आपको लेकिन तेज बिल्कुल बिल्कुल तो बिल्कुल तो तेजस्वी तो tejashwiyadav
विकास की हम बात ही नहीं कर रहे हैं, हम रोजगार, हमारा मुद्दा रोजगार का है, क्योंकि इन्होंने कहा कि युवा जो है वो चिराग पासवान और तेजस्वी दोनों की तरफ अपना रुख कर रहे हैं, क्योंकि दोनों युवा हैं।
जमीन बेचकर, जमीन लेकर, जमीन लेकर नौकरी दिया गया है, ये आपको बता दूं, साफ बात
तो रोजगार के बात पर वो
वो सब पूरा, वो पूरा बिहार जानता है, पूरी जनता जानती है।
बता दूं। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
कुछ नया बताइए, जैसे आपने रोजगार का बात किया ना, मैं उस पर बोल रही हूँ कि 17 वर्षों में नीतीश कुमार ने क्यों नहीं दिया है?
हम तो खुद देखिए, हम तो कुछ भी बोल देंगे कि हाँ हम आपको नौकरी दे रहे हैं, हम आपको ये दे रहे हैं, लेकिन एक साइड से हम आपका जमीन हड़प करके आपको नौकरी दे रहे हैं।
क्योंकि हमारे जैसे जो युवा है ना, वो कहीं ना कहीं tejashwiyadav के पक्ष में आ गए, क्योंकि उनको भी पता है कि 17 महीने में tejashwiyadav ने वो कर दिखाया है। हम कितना भी, अ, tejashwiyadav के अगेंस्ट में बोल ले, 15 वर्षों के लालू यादव और राबड़ी देवी के शासनकाल में क्या हुआ क्या नहीं हुआ, अभी जो चल रहा है हम उस बेसिस पे, अ, बात करेंगे और उसको मद्देनजर रखते हुए ही लोग अपना विचार बदल रहे हैं।
वो भी बिल्कुल।
अब आखिरी सवाल, veena devi या munna shukla?
देखिए, सवाल शुरू होने से पहले ही जैसे ये इंटरव्यू स्टार्ट सॉरी ये डिबेट स्टार्ट हुआ तो उस समय ही मैं बोली थी कि यहाँ पर समीकरण की हवा बदल रही है, हर समय बदल रही है। और मतदान होने के बाद जिस तरह से एक बात निकल कर सामने आई थी स्वाति, मैं रखना चाहूँगी कि आ, सवाल हो रहे थे कि munna shukla इस बार कुछ अलग करना चाह रहे हैं और वो दिखाना चाह रहे हैं, क्योंकि एक तरफ Vaishali में आप देख सकती हैं कि धराधर जनसभा हो रही थी, tejashwiyadav भी एकदम जोड़ लगा रहे थे और chiragpaswan के साथ नरेंद्र मोदी भी वहां पहुंच रहे थे, लेकिन जिसके बाद भी अगर हवा munna shukla की तरफ है तो यहाँ पर हमको लगता है कि मोदी का चेहरा और बीजेपी फैक्टर काम नहीं।
veena devi या munna shukla
मैं तो इस पे क्या ही बोलूं, चिराग पासवान की नाम रहती तो मैं तो veena devi कहती, लेकिन जिस तरह से युवा वर्ग के लोग हैं और munna shukla को वोट देना चाह रहे हैं तो वही ऑब्वियसली munna shukla.
पसंद कर रहे हैं, हाँ। मतलब कि munna shukla veena devi पर भारी पड़ेंगे।
जी बिल्कुल।
munna shukla या veena devi?
इस बार भी मेरे को लगता है कि veena devi ही, क्योंकि वहाँ की जनता तय कर रही है चिराग पासवान को लेकर। यहाँ तक कि मोदी फैक्टर जैसे चल रहा है तेजी से, अभी आप देख रहे हैं हर जगह मोदी मोदी की लहर है, तो मैं तो बोलूंगी कि veena devi हैं।
हम्म, मोदी की लहर है, बिल्कुल।
अ, इस पे मैं कहना चाहूंगी अ,
मतलब कि राजपूत भूमिहार पे भारी पड़ेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल, राजपूत हर जगह का
स्वाति अ,
यहाँ पे जंग है ना, राजपूत वर्सेस
राजपूत भारी। बिल्कुल बिल्कुल।
स्वाति इस पे मैं कहना चाहूंगी, इन्होंने कहा कि जैसे कि मोदी की लहर चल रही है तो वो तो काराकाट में भी मोदी लहर है, तो उपेंद्र कुशवाहा को क्यों नहीं वोट मिल जा रहे हैं?
भूमिहार, यही वजह हो रही है। नहीं, काराकाट का टॉपिक थोड़ा अलग हो जा रहा है क्योंकि वहां पे मतदान अभी बाकी है, वहां होने वाला है।
काराकाट का टॉपिक थोड़ा अलग हट गया। आप हम लोग एक सेकेंड, हम लोग अभी काराकाट की बात नहीं कर रहे हैं, हम लोग अभी वहां की बात कर रहे हैं, मोदी लहर का बात
लेकिन मोदी, आप मोदी लहर की बात कह रही हैं।
इनका कहना है कि आपने जो मोदी लहर का जो मुद्दा उठाया
कर रहे हैं। तो चिराग पासवान,
जी।
तो मोदी लहर तो फिर काराकाट लोकसभा सीट पर भी है ना, वहां से।
अरे यार तो वहां का चिराग पासवान भी तो है ना। हम और काराकाट की बात नहीं कर सकते ना, काराकाट में चिराग पासवान नहीं ना बैठा हुआ है, चिराग पासवान तो यहाँ पे बैठा हुआ है ना।
देखिए काराकाट में ना अभी मतदान होना बाकी है स्वाति।
चलिए हम मुद्दे से भटक रहे हैं।
जी बिल्कुल।
तो जैसा कि आपने सुना, Vaishali लोकसभा सीट से एक तरफ एनडीए प्रत्याशी के तौर पर veena devi चुनावी मैदान में है, तो दूसरी ओर महागठबंधन की ओर से राजद प्रत्याशी munna shukla चुनावी मैदान में है। और ऐसा दावा किया जा रहा है कि इस बार munna shukla veena devi पर भारी पड़ेंगे, क्योंकि जिस तरीके से दावे किए जा रहे हैं कि उनकी जीत पक्की है, क्योंकि जो Vaishali लोकसभा सीट है वो राजपूत, भूमिहार, यादव, कुशवाहा, पासवान, कुर्मी और मलाह की बहुलता वाली है। लेकिन ऐसे में जो राजपूत और भूमिहार का जो ये है वहां पे योगदान है वो निर्णायक भूमिका में हमेशा से रहे हैं। ऐसे में इस बार दावा किया जा रहा है कि कहीं ना कहीं इस बार भूमिहार जाति से munna shukla आते हैं तो शायद उनकी जीत पक्की है और veena devi के लिए शायद मुश्किलें बढ़ सकती है। हालांकि सच्चाई जो भी होगी वो तो 4 जून के सबके समक्ष आ जाएगा। फिलहाल कुछ भी कहना ठीक नहीं है, चुनाव में कभी भी कुछ भी हो सकता है। दावे तो कई तरह के किए जाते हैं, लेकिन जो परिणाम आता है उसके बाद ही सच्चाई से लोग रूबरू होते हैं। फिलहाल इस वक्त की खबर में इतना ही और ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहिए ek news24। धन्यवाद।